हाय फ्रेंड्स, आपका अपने Hindi Drama Explanation चैनल में स्वागत है। आज मैं फिर से हाजिर हूँ destined with you episode number 15 के हिंदी एक्सप्लेनेशन के साथ। जैसा कि हमने लास्ट एपिसोड में देखा था, शिन्यू और होंगजो एक दूसरे को हग कर रहे होते हैं। होंगजो रोने लगती है, तभी शिन्यू कहता है कि अब तुम्हें रोने की ज़रूरत नहीं है, अब तुम मुझसे वादा करो कि तुम हमेशा मेरे साथ रहोगी। तभी उनका एक बॉडीगार्ड आके उन्हें कहता है कि सर, बाहर पुलिस वाले आए हैं और वो आपसे मिलना चाहते हैं। पुलिस ऑफिसर शिन्यू को इन्फॉर्म करते हैं कि उन्होंने हर तरफ जोंगबियोम को देख लिया है, बट वो अभी तक उसको अरेस्ट नहीं कर पाए हैं। जब तक वो अरेस्ट ना हो तब तक वो अपना ध्यान रखे। नेक्स्ट सीन में दिखाया जाता है कि शिन्यू और होंगजो कार में होते हैं। होंगजो से पूछती है, क्या तुम्हें ड्राइविंग करने में प्रॉब्लम हो रही है? अगर कोई प्रॉब्लम है तो ड्राइविंग मैं कर लेती हूँ। शिन्यू कहता है, मैं अपने पेरेंट्स के साथ सियोल में था और वहाँ उन्होंने मेरा बहुत अच्छा ध्यान रखा है, मैंने बहुत अच्छे से रिकवरी करी है और मैं बिल्कुल ठीक हो चुका हूँ। तभी होंगजो शिन्यू को कहती है कि तुम मुझे यहीं पे उतार दो, यहाँ से मैं बस से चली जाऊँगी। तभी शिन्यू कहता है कि आज तुम अपने घर नहीं तो आज तुम मेरे साथ चलोगी। यूँ होंगजो को अपने फ्लैट पर ले आता है। तभी होंगजो उसको बोलती है कि मैं तुम्हारी इंजरी पे दवाई लगा देती हूँ। शिन्यू कहता है, अगर तुम्हें मेरी इतनी ही फ़िक्र थी तो तुम मुझे छोड़कर क्यों गई? तभी वो बोलती है कि अब मैं तुम्हें छोड़कर कहीं नहीं जाऊँगी, और वो एक दूसरे को किस करते हैं। नेक्स्ट सीन में उन दोनों को बेडरूम में दिखाते हैं, जिसमें वो होंगजो कहती है कि इस तरह तुम दोनों सो नहीं पाएंगे, मैं बाहर जाके सो जाती हूँ। तभी शिन्यू कहता है कि मैं बाहर चला जाता हूँ, लेकिन हम नेक्स्ट मॉर्निंग देखते हैं दोनों सेम ही बेड पर होते हैं। शिन्यू की डोरबेल रिंग होती है और शिन्यू जैसे चेक करता है तो देखता है कि उसके पेरेंट्स आ जाते हैं। वो भागकर अचानक से आता है और बताता है होंगजो को डोरबेल रिंग होती है। जब वो चेक करता है तो उसके पेरेंट्स होते हैं और वो होंगजो को आकर बताता है कि मेरे पेरेंट्स आए हैं। होंगजो बहुत अचानक से चौंक कर उठती है और बोलती है मैं कहाँ छुपूँ? तो शिन्यू कहता है कि तुम्हें छुपने की ज़रूरत नहीं है। कहती है कि मैं उनसे इस सिचुएशन में नहीं मिल सकती, मैंने मुंह तक नहीं धोया है और ना ड्रेस चेंज करी है। शिन्यू कहता है तुम जैसी भी हो तुम बहुत प्यारी लग रही हो। नेक्स्ट सीन में दिखाते हैं कि शिन्यू और होंगजो उसके पेरेंट्स के सामने होते हैं। शिन्यू के फादर होंगजो को बहुत बुरी तरह से ट्रीट कर रहे होते हैं। वो बोलते हैं कि तुम्हारी वजह से ही मेरे बेटे के साथ ये हादसा हुआ और तुम फिर से इसके पास आ गई हो, और तुम किस तरह की लड़की हो कि कुछ दिनों के रिलेशनशिप में ही बॉयफ्रेंड के घर आना जाना शुरू कर दिया, तुम्हारे पेरेंट्स कुछ नहीं कहते। तब शिन्यू अपने फादर को डिस्टर्ब करते हुए बोलता है प्लीज़ आप ऐसा ना बोलें, इसके पेरेंट्स तक ना जाएं। शिन्यू अभी बीमार है और तुम उसको इतना स्ट्रेस मत दो, उससे दूर रहो। और जब शिन्यू हॉस्पिटल में था तुम एक बार मिलने भी नहीं आए और तुमने फ़ोन भी नहीं किया। तो होंगजो कहती है कि मैं बहुत घबरा गई थी और मैं आप लोगों के सामने नहीं आ पा रही थी। होंगजो उसके पेरेंट्स से माफ़ी मांगती है और कहती है कि मैं शिन्यू को बहुत लाइक करती हूँ। के फादर कहते हैं लेकिन मैं इस रिलेशनशिप को कभी भी एक्सेप्ट नहीं करूँगा। शिन्यू की मदर भी शिन्यू के फादर को इंटरप्ट करती है और बोलती है कि तुम इस तरह की बातें क्यों कर रहे हो।
शिन्यू की मदर शिन्यू के फादर का हाथ पकड़ के वहाँ से ले जा रही होती है और होंगजो को कहती है कि तुम मुझे बहुत अच्छी लगी, हम लोग दोबारा बात करेंगे, दोबारा मिलेंगे। होंगजो भी शिन्यू के अपार्टमेंट से जा रही होती है। शिन्यू तभी कहता है कि प्लीज़ मेरे फादर ने जो भी कहा उसके लिए मैं तुमसे माफ़ी माँगता हूँ और वो सब बातें भूल जाना। होंगजो कहती है कि नहीं, मैंने बुरा नहीं माना, अगर कोई भी पेरेंट्स होता तो वो यही करता, पर हाँ मैं तुम्हें कभी नहीं छोड़ने वाली हूँ। वहीं दूसरे सीन में दिखाते हैं कि शिन्यू के पेरेंट्स आपस में कोई डिस्प्यूट कर रहे होते हैं। शिन्यू की मदर कहती है कि तुम ये किस तरह क्या बिहेव कर रहे हो, उनको लेकर तो तुम्हें कोई प्रॉब्लम नहीं थी। शिन्यू के फादर कहते हैं कि वो बिल्कुल ही गरीब घर की लड़की है जिसके पास ना कोई एजुकेशन है ना कोई ख़ानदान है। शिन्यू की मदर कहती है मैं भी तो ऐसी ही थी, मेरे पास भी तो कुछ नहीं था। तो उसका फादर बोलते हैं कि इसी वजह से आज हमारे बीच में तलाक लेने तक की नौबत आ गई है। शिन्यू की मदर कहती है अगर यही प्रॉब्लम है तो मैं तुम्हें तलाक दे ही दूँगी। के फादर उसकी मदर को कहते हैं तुम्हें जो करना है कर लो। नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं कि होंगजो अपने घर आ जाती है और मिस्टर क्वांग के गेट को नॉक करती है। होंगजो मिस्टर जेक्योंग को कहती है कि मैं मैं हमेशा के लिए वापस आ गई हूँ। मिस्टर जेक्योंग कहते हैं कि ये बात मैं जानता हूँ। तभी घर के अंदर से लैंड लेडी बाहर आती है। होंगजो को कहती है कि मुझे तुम्हारी बहुत फ़िक्र हो रही थी, इसलिए मैं तुमसे मिलने चली आई। तभी लैंड लेडी होंगजो से कहती है कि तुम्हें अकेले नहीं जाना चाहिए था, तुम्हें डर नहीं लगा कि उसने तुम्हें अकेले बुलाया? लेडी मिस्टर कौन से कहती है कि तुम प्लीज़ मेरी बेटी का ध्यान रखना। तभी वहाँ पर शिनियो आ जाता है और वो कहता है कि प्लीज़ ये रिस्पॉन्सिबिलिटी आप मुझे दो, मैं इसका बॉयफ्रेंड हूँ, ये जिम्मेदारी मेरी बनती है। नेक्स्ट सीन में हम ऑफिस का सीन देखते हैं जहाँ पे यंग शियोन आती है मिस माँ से मिलने और वो मिस माँ को कहती है कि पता नहीं होंग ने तुम्हारे अंदर क्या देखा, तुम्हारे अंदर कुछ भी नहीं है, बहुत छोटी सी हो और सुंदर भी नहीं लगती हो। और उन लोगों के बहुत बीच में लड़ाई झगड़ा हो जाता है और वो मिस्टर कॉन्ग को थप्पड़ मारती हैं। तभी मिस माँ उसके बाल पकड़ लेती हैं। सीन में दिखाते हैं कि होंगजो शिन्यू किसी एक्सट्रैक्शन प्लेस पर आए हुए थे और उनके बॉडीगार्ड भी उनके साथ थे। तभी शिन्यू होंगजो से कहता है कि यहाँ आकर मुझे बहुत अच्छा लगता है, यहाँ आके हमें हमारी फ़र्स्ट किस की याद आती है। होंगजो कहती है मैं तो कब की भूल गई, मुझे तो कुछ भी याद नहीं है। तभी शिन्यू कहता है कि तुम्हें नहीं पता कि तुम्हारे साथ क्या होने वाला है। होंगजो कहती है तो तुम्हें भी नहीं पता कि तुम्हारे साथ क्या होने वाला है। तभी शिन्यू कहता है मुझे पता है क्योंकि मैं ही करने वाला हूँ। और वो कहते हुए होंगजो को किस कर लेता है। शिन्यू का फ़ोन आ जाता है। नेक्स्ट सीन में होंगजो को देखते हैं जहाँ पर उसकी ऑफिस की कलीग्स उसको बाहर लेकर आती हैं, उसको बताती हैं कि हमने तुम्हें बहुत मिस किया और तुम्हारी एब्सेंस में ऑफिस में बहुत कुछ हुआ। पर स्योंगयोन आ गई थी और मिस माँ के साथ उसकी बहुत लड़ाई हुई। मिस माँ ने उसके बाल पकड़ लिए। होंगजो कहती है वो मैंने इतना सब कुछ मिस कर दिया, मैं देख नहीं पाई। तभी एक कलीग कहती है कि मुझे भी कोशिश करते रहना चाहिए, मैं भी मिस्टर कॉन्ग को पटा ही लूँगी, तुम एक और पार्टी दो अपने घर पर। सीन में हम देखते हैं कि मिस्टर क्वान शिन्यू के पास आते हैं और बोलते हैं कि मेयर ने मुझे बोला है कि मैं तुमसे तुम्हारा रेजिग्नेशन ले लूँ। और उसको बोलते हैं कि तुम्हें लगता है कि उनकी बेटी को रिजेक्ट करके तुम उनके ऑफिस में रह सकते हो? तो शिन्यू कहता है कि ऐसे ही वो मेरे से रेजिग्नेशन नहीं ले सकते।
और वो उसको लॉस बताने लगता है। तभी शिन्यू कहता है कि नायन सिर्फ मुझे ही डेट नहीं कर रही थी, वो किसी और को भी डेट कर रही थी। तभी क्वान कहता है कि मैं मेयर का असिस्टेंट हूँ, तुम्हारा नहीं। सीन में पार्क का सीन दिखाते हैं जहाँ पे होंगजो होती है और एक लड़का होता है योरुम, उसको तीन लड़के तंग कर रहे होते हैं। तभी वो आकर उनको डांटने लगती है। वो लड़के बहुत ही स्टबन होते हैं। वो होंगजो को कहते हैं कि हम ऐसा कुछ भी नहीं कर रहे थे और आप हमें कुछ नहीं कह सकते, आपके पास कोई प्रूफ नहीं है। वहाँ शिन्यू आ जाता है और बताता है कि बुली करना क्राइम है और तुम ऐसा करते हो तो कि तुम्हें बहुत सारी सज़ा मिल सकती है। तभी वो लोग कहते हैं कि हम बच्चे हैं, हमें जेल में नहीं ले जाया जाएगा। तभी शिन्यू कहता है कि तुम्हें जुवेनाइल एक्ट के तहत सज़ा मिल सकती है और जब तुम बड़े हो जाओगे तो तुम्हें जॉब और करियर में बहुत प्रॉब्लम होगी। तभी वो लोग भाग जाते हैं। यूरुम शिन्यू को देखकर कहता है कि मैंने तुम्हें पास किया, तुम एक अच्छे इंसान हो और मैं भी बड़ा होकर तुम्हारे जैसा ही कूल लॉयर बनना चाहता हूँ। अगले सीन में हम टीहू को देखते हैं जो शिन्यू के फादर से मिल रहा होता है और बताता है कि आपकी वाइफ ने डाइवोर्स फाइल किया है। पढ़कर बताता है कि डिवोर्स लेने की क्या रीज़न है, जिसमें उसके हस्बैंड ने उसको मेंटली डिस्टर्ब और पागल बहुत कहा था। शिन्यू के फादर घर आके शिन्यू की मदर को कॉल करते हैं, बट वो फ़ोन नहीं पिक करती हैं। उसके बाद वो शिन्यू को कॉल करके पूछते हैं क्या तुम्हारी मदर वहाँ पर है, तो शिन्यू मना कर देता है। और उस शिन्यू पूछता है कि कोई बात है, आप परेशान हैं, तो वो बताता है कोई बात नहीं है और फ़ोन कट कर देता है। सीन में दिखाते हैं कि शिन्यू की मदर और शिन्यू आपस में कॉल पर बात कर रहे होते हैं। तो उसकी मदर पूछती है क्या मैं सही कर रही हूँ, मेरा डाइवोर्स लेना सही है? तो शिन्यू कहता है कि आप मेरी फ़िक्र ना करें, आप वो करें जो आपको सही लगता है और जिससे आपको खुशी मिलती है। नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं कि जे क्योंग ह्योम कंपनी के प्रेसिडेंट के पास आता है, जिसमें वो उसे कुछ बैग में देता है। क्योंग कहता है कि ये सब मैंने तुम्हारे कहने पर नहीं, मेयर के कहने पर किया है। तभी होम जे क्योंग को बहुत बड़ा ऑफर करता है और वो उसके ऑफर में आ जाता है। नेक्स्ट सीन में दिखाते हैं कि होम कंपनी का प्रेसिडेंट शिन्यू से मिलने आता है और उसे बोलता है कि मुझे अच्छी सी कॉफ़ी पिला दो, जिस पर शिन्यू कहता है कि मेरे ऑफिस में कॉफ़ी मशीन नहीं है। तो बोलता है कि मैं तुम्हें कॉफ़ी मशीन तो गिफ्ट कर ही सकता हूँ। और कहता है कि मैंने सुना है कि एक सिविल सर्वेंट के चक्कर में तुम्हारे साथ ये हादसा हुआ। पूछता है अब कैसे हो, तभी शिन्यू कहता है कि तुम्हें एक मुक्का पड़ेगा तो और ठीक हो जाऊँगा। और वो कहता है कि हाँ मैं यहाँ से जा ही रहा हूँ, मुझे माउंट ओजू पर बहुत ज़्यादा काम है और मेरे पास कोई बहुत ही पावरफुल आदमी जुड़ गया है। तभी शिन्यू को शक हो जाता है कि वो जेक्योंग की ही बात कर रहा है। शिन्यू जेक्योंग के ऑफिस जाकर कुछ चेक कर रहा होता है। तभी वो उसको कहता है कि मुझे तुमसे ये उम्मीद नहीं थी। बोलता है कि वो प्रॉपर्टी मेरी है। तो जेक्योंग कहता है कि वो प्रॉपर्टी तुमने एक बार गवर्नमेंट को दे दी तो उसके बाद वो हमारी है और हम किसी को बेच सकते हैं। तब जे तब शिन्यू कहता है कि ये गलत है। तो जेक्योंग कहता है कि हम वकीलों का काम यही है, गलत को सही करना, तुम भी आज तक यही करते आए हो। अगले ही सीन में दिखाते हैं कि सब लोग कैफेटेरिया में होते हैं और लंच कर रहे होते हैं। तभी वहाँ पर मिस्टर कॉन्ग आते हैं और मिस माँ को प्रपोज करते हैं, जिससे वो शर्मा कर वहाँ से भाग जाती हैं। दिखाते हैं कि होंग जो बैंक आई होती है और वहीं पर उसके पीछे पीछे शिन्यू भी वहाँ आ जाता है। होंग जो कहती है कि आजकल तुम्हारा काम पर ध्यान नहीं है। तभी वो शिन्यू कहता है कि तुमसे मिलना भी काम है और मैं यहाँ काम के लिए ही तो आया हूँ।
होंगजो से पूछती है कि ऑफिस में सब कुछ ठीक है। शिन्यू कहता है कि तुम्हें कैसे पता? तो बोलती है कि तुम मेरे बॉयफ्रेंड हो, मुझे पता चल जाता है। शिन्यू उसे बताता है कि मेरी मॉम ने तुम्हें डिनर पे बुलाया है। होंगजो बोलती है कि तुम्हें मुझे पहले बताना चाहिए था, मैंने ठीक कपड़े भी नहीं पहने और मैं बिल्कुल ठीक नहीं लग रही हूँ। तो शिन्यू कहता है कि तुम बहुत प्यारी लग रही हो। और अगले ही सीन में दिखाते हैं कि वो शिन्यू की मदर को बताता है कि आपके हस्बैंड आपको डाइवोर्स देना नहीं चाहते हैं। अगर यहाँ पहले ही सेटलमेंट नहीं हुआ, अगर मामला कोर्ट में चला गया तो आप लोग की फैमिली की बहुत बदनामी होगी, आपको एक बार उनसे मिल के बात करनी चाहिए। शिन्यू की मदर मना कर देती है कि मैं उससे नहीं मिलने वाली हूँ और वो उसको अपने साथ डिनर के लिए इनवाइट करती है। नेक्स्ट सीन में दिखाते हैं कि ये चारों साथ में डिनर कर रहे होते हैं। होंगजो शिन्यू की मदर को एक प्रेजेंट देती है जिसमें एक बैले करने वाली डॉल होती है। की मदर को एक गिफ्ट बहुत पसंद आता है। की मदर कहती है कि बहुत ही प्यारी डॉल है और बचपन में बैलेरिना बनने के सपने देखा करती थी। होंगजो कहती है कि मुझे पता है और मैंने आपकी वो फर्स्ट मूवी भी देखी है जिसका नाम नट क्रैकर है। शिन्यू की मदर होंगजो से बहुत इम्प्रेस हो जाती है। अगले सीन में हम देखते हैं कि शिन्यू की मदर शिन्यू के फादर से मिलने घर पर आती है और उसके फादर उसको बोल हक करके बोलते हैं कि प्लीज़ मुझे मत छोड़ना। सीन में दिखाते हैं कि शिन्यू होंगजो के लिए फ्लावर लेता है, उसको कॉल करता है। तो होंगजो कहती है कि आज मैं बिज़ी हूँ लेकिन मैं सीधा घर पर आ जाऊँगी। तभी दिखाते हैं कि होंगजो के कॉलेज का रियूनियन चल रहा होता है जहाँ पे उसके कॉलेज के कुछ फ्रेंड्स होते हैं। वहाँ पर नयन भी होती है और वो लड़का भी होता है जिसका जिक्र वो करती थी कि होंगजो ने उसका बॉयफ्रेंड स्टील कर लिया है। होंगजो भी वहाँ आ जाती है और नियॉन के पास आकर बैठ जाती है। नियॉन बाकी सबको बताती है कि ये वही लड़की है जिसने मेरे बॉयफ्रेंड को मुझसे छीना था। होंगजो भी कहती है तुमने अपने डैड के पैसे और पावर का गलत इस्तेमाल किया था, तुम आज भी वही कर रही हो कि तुमने माउंट ओजो किसी और को हैंड ओवर करा दिया। बोलती है कि तुम शिन्यू को और उसकी फैमिली को परेशान करना बंद कर दो वरना मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। नायन बोलती है कि तुम यहाँ ये करने आई हो? तो होंगजो कहती है तुम्हें क्या लगता है यहाँ पर मैं तुमसे दोस्ती करने आई हूँ? नायन होंगजो पर हाथ उठाने वाली होती है तो होंगजो उसका हाथ पकड़ लेती है। होंगजो कहती है क्या तुम्हें वो दिन याद है वो ज़बरदस्ती किस करने के लिए भेजा था और वो ऐसा कर रहा था, तुम वहाँ पे चोरी से हमारा वीडियो बना रही थी और तुम सबको झूठ बता रही थी कि मैंने तुम्हारे बॉयफ्रेंड को चुराया है। कहती है इस बात का कोई प्रूफ है तुम्हारे पास? होंगजो कहती है मेरे पास इस बात का आई विटनेस है लेकिन मुझे नहीं लगता कि वो कुछ बोलेगा। नायन बहुत गुस्से में आकर होंगजो के ऊपर ड्रिंक गिरा देती है। कहती है कि मैं यहाँ से जा रही हूँ, मेरा बॉयफ्रेंड मेरा वेट कर रहा है। नेक्स्ट सीन में दिखाते हैं कि योरम अपने ग्रैंडफादर के साथ जा रहा होता है, तभी वहाँ पर जोंग बियोम आ जाता है। उसके ग्रैंडफादर बोलते हैं कि तुम यहाँ से चले जाओ, मैं भी आता हूँ और हमें नहीं में दिखाते हैं कि शिन्यू अपनी बिल्डिंग के बाहर होंगजो का वेट कर रहा होता है और जैसे ही वो वहाँ आती है उसको फ्लावर का बुके गिफ्ट करता है। शिन्यू होंगजो से पूछता है कि तुम्हारे कपड़ों को क्या हुआ, तो बताती है कि मैं नायोन से मिलने गई थी और वहाँ पे कुछ छोटी सी लड़ाई हुई थी। तो पूछता है कि कौन जीता, तो होंगजो कहती है कि मैंने उसका मूड तो ख़राब कर ही दिया। शिन्यू होंगजो कहता है कि मुझे तुम पर बहुत प्राउड है। और नेक्स्ट सीन में दिखाते हैं कि शिन्यू होंगजो को कपल ब्रेसलेट पहना रहा होता है, जिस पे शिन्यू बोलता है कि तुम्हारे हाथ में बहुत ही सुंदर लग रहा है। होंगजो कहती है कि अब मैं ये कभी नहीं उतारूंगी। शिन्यू होंगजो को कहता है कि तुम कुछ फ्रेश हो जाओ। नेक्स्ट सीन में दिखाते हैं कि होंगजो ने शिन्यू की शर्ट डाली होती है और वो लोग दोनों साथ में क्वालिटी टाइम स्पेंड करते हैं। और नेक्स्ट मॉर्निंग शिन्यू के पास इनवुल की कॉल आती है और बोलती है कि बेटी ही होगी। सपना देखा था जिससे मैंने एक बीज चुना था, और बोलती है कि मेरी बात होंगजो से कराओ। तो शिन्यू उसको बोलता है कि मैं अकेला हूँ। होंग इनवुल कहती है कि जब वो उठ जाए तो मेरी बात कराना। नेक्स्ट सीन में दिखाते हैं कि होम जो अपने ऑफिस के काम से पार्क में जाती है, वहीं पे यूरम के ग्रैंडफादर वहाँ आ जाते हैं और वो कहते हैं मुझे आपसे कुछ अकेले में बात करनी है। होंग जो अपने सिक्योरिटी गार्ड्स को बोलती है कि आप चले जाएं, मैं इनको जानती हूँ, खतरे वाली कोई बात नहीं है। और नेक्स्ट सीन में दिखाते हैं कि शिन्यू के पास एक कॉल आता है जिसमें उसे इन्फॉर्म किया जाता है कि होंगजो पार्क से गायब हो गई हैं, पूरा पार्क चेक कर लिया, वो कहीं नहीं है। तभी वो इंस्पेक्टर को कॉल करता है और वो बोलता है कि शायद वो माउंट ओजू की तरफ गई हैं। शिन्यू वहाँ माउंट ओजू की तरफ जाता है और यहीं पे ये एपिसोड समाप्त हो जाता है। आई होप कि आपको पसंद आया हो।